Hello guys, welcome to Science Workshop. This is Kusum here. Guys, environmental biology की एक सीरीज चल रही थी अपनी, जिसके अंदर ये है लेक्चर नंबर फिफ्टीन। और लास्ट वीडियो में हमने functional aspects of ecosystem part first पढ़ा था, जिसके अंदर हमने प्रोडक्टिविटी कॉन्सेप्ट के बारे में पढ़ लिया था, ठीक है। इसके अलावा Energy Flow और Nutrient cycle, ये दो पॉइंट हम पहले भी कवर कर चुके हैं, तो उसको हमें एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन हमारा एक, एक जो इसका सब टॉपिक है, एक जो फंक्शन है इकोसिस्टम का, जो है Decomposition, वो बचा हुआ था, तो हम इस वीडियो में वही कवर करेंगे, ठीक है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप मुझे Telegram channel पे ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram channel का लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और गाइज़, अगर वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ में। और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। तो आइए स्टार्ट करते हैं व्हाट इज़ Decomposition. देखो, Decomposition एक ऐसी प्रोसेस है जिसके द्वारा जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है वो ब्रेकडाउन होता है किसके अंदर, सिंपलर सब्सटेंसेस के अंदर। और ये जो प्रोसेस है ये माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की, के एक्शन के द्वारा होती है, ठीक है। Decomposition एक ऐसी प्रोसेस है जिसके अंदर जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेज होते हैं वो ब्रेकडाउन होते हैं सिंपलर सब्सटेंसेज में, और ये जो प्रोसेस होती है ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म के एक्शन के द्वारा होती है, ठीक है। या फिर हम इनको डीकम्पोजर्स भी बोल सकते हैं कि ये प्रोसेस जो है वो डीकम्पोजर्स के द्वारा होती है, ओके। लेकिन हम देखेंगे कि Decomposition का जो प्रोसेस है वो एक यूनिट प्रोसेस नहीं है, ये डिवाइड करा गया है डिफरेंट स्टेप्स के अंदर। डिफरेंट स्टेप्स के अंदर ये प्रोसेस होता है। जो फर्स्ट स्टेप है वो है fragmentation, सेकंड स्टेप है वो है leaching, and third is catabolism, next is humification and next is mineralisation. तो ये पाँच स्टेप है जिसके अंदर ये प्रोसेस होता है Decomposition का। वन बाय वन हम देखेंगे इन पांचों प्रोसेस के बारे में। देखो, अगर हम fragmentation की बात करें, fragmentation की बात करें तो फ्रेगमेंट यानी कि टुकड़ों में डिवाइड हो जाना या फिर ब्रोक हो जाना। Fragmentation नाम से देखने को मिल रहा है कि कोई भी सब्सटेंस है वो टुकड़ों में, पीसेस में डिवाइड हो रहा है या फिर ब्रॉक हो रहा है, ठीक है। तो ये आ जाता है fragmentation के अंदर। तो इसको डिटेल में हम आगे देखते हैं। Fragmentation ये एक इनिशियल स्टेज होता है Decomposition का। Fragmentation means the breakdown of detritus into smaller pieces by the detritivores. यहाँ पे एक वर्ड देखने को मिल रहा है हमें, डेट्राइटस। तो ये डेट्राइटस हम किसको बोल रहे हैं, जो ऑर्गेनिक, डेड ऑर्गेनिक सब्सटेंस है यहाँ पे, डेड ऑर्गेनिक सब्सटेंस।
इसी को हम क्या बोल रहे हैं, डेट्राइटस बोल रहे हैं। लाइक कोई भी आ, कोई भी लाइफ से रिलेटेड, लाइक प्लांट हो गया या फिर एनिमल हो गया, ठीक है। प्लांट का कोई भी पार्ट या तो डेड हो जाता है या फिर कोई एनिमल डेड हो जाता है, या फिर इनके द्वारा जो एक्सक्रीटरी मटेरियल होता है, जो एक्सक्रीटरी मटेरियल होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, डेट्राइटस बोलते हैं। ओके, तो ये जो डेड ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस है इसको स्मॉल पीसेस में ब्रॉक डाउन किया जाता है, किसके द्वारा, डेट्राइटिवोर्स के द्वारा। जो इसको स्मॉल पीस में ब्रॉक डाउन करते हैं उनको हम डेट्राइटिवोर्स बोलते हैं। ओके, तो fragmentation में क्या हुआ, ये फर्स्ट स्टेज है और इसमें ब्रेकडाउन होता है डेट्राइटस का स्मॉल पीसेस के अंदर, किसके द्वारा, डेट्राइटिवोर्स के द्वारा। मान लीजिए कोई प्लांट है, ठीक है, कोई प्लांट है, इसका एक लीव जो है वो नीचे गिर गया। अब ये लीव नीचे गया गिर गया तो इसके अंदर क्या होगा, ये एक तरह से डेड हो जाएगा क्योंकि ये प्लांट का पार्ट नहीं रहेगा और क्या हो जाएगा, इसकी डेथ हो जाएगी, या फिर हम बोल सकते हैं कि एक डेड ऑर्गेनिक सब्सटेंस है या फिर डेड ऑर्गेनिक पार्ट है प्लांट का ये, ठीक है। अब इसको, इस लीफ को क्या होगा, छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में या पीसेज में ब्रोक डाउन करा जाएगा। तो ये जो लीफ है इसको एज ए छोटे छोटे पीसेस में क्या कर रहे हैं, ब्रेक डाउन कर रहे हैं, इसी को हम क्या बोल रहे हैं, fragmentation बोल रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रोसेस आता है leaching का। Leaching के अंदर क्या होता है कि जो फ्रेगमेंटेड पार्टिकल्स हैं वो कंटेन करते हैं कुछ वाटर सॉल्युबल न्यूट्रिएंट्स को, which are inorganic in nature, जो कि इनऑर्गेनिक होते हैं नेचर के अंदर। कहने का मतलब कि ये जो फ्रेगमेंटेड पार्टिकल्स है इसके अंदर कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं, कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि क्या होते हैं, इनऑर्गेनिक होते हैं और वाटर सॉल्युबल होते हैं, ठीक है, वाटर सॉल्युबल होते हैं। ये वाला जो पार्ट है जो ब्रेकडाउन करा गया था fragmentation की प्रोसेस के द्वारा, ठीक है, इसके अंदर कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो कि इनऑर्गेनिक होते हैं और वाटर सॉल्युबल होते हैं। तो ये जो न्यूट्रिएंट्स है ये क्या होगा, ये वाटर सॉल्युबल होने की वजह से ये वाटर के अंदर क्या हो जाएंगे, डिजॉल्व हो जाएंगे और उसके बाद में कहाँ चले जाएंगे, सॉइल के अंदर नीचे की साइड में चले जाएंगे, सॉइल के जो इनर लेयर है वहाँ तक चले जाएंगे। ये जो न्यूट्रिएंट्स हैं जो कि वाटर सॉल्युबल हैं ये वाटर में सॉल्युबल होके सॉइल के अंदर चले जाएंगे, ठीक है।
और किसके अंदर पार्टिसिपेट करेंगे, leaching की प्रोसेस के अंदर। तो ये पूरा प्रोसेस क्या है, leaching. ओके, आई होप ये समझ आया होगा गाइज ये वाला पॉइंट। नेक्स्ट जो प्रोसेस होता है वो है catabolism का। Catabolism का मतलब क्या है कि जब कॉम्प्लेक्स मटेरियल ब्रेकडाउन हो जाता है स्मॉलर पार्टिकल्स के अंदर और इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स जो है वो रिमूव हो जाते हैं। ये हमने देखा कि इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट है वो रिमूव भी हो गए, कॉम्प्लेक्स मटेरियल है वो ब्रेकडाउन भी हो गया किसके अंदर, स्मॉलर पार्टिकल्स के अंदर। अब क्या होगा, अब जो रिमेनिंग डेट्राइटस मटेरियल है वो सिंपलर इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स में क्या हो जाएगा, कन्वर्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे कुछ और जो मटेरियल बच गया, डेट्राइटस मटेरियल बच गया, वो सिंपलर ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स के अंदर क्या होगा, कन्वर्ट हो जाएगा। ये प्रोसेस किसके द्वारा होगा, यहाँ पे कुछ बैक्टीरिया और कुछ फंजाई प्रेजेंट होते हैं। अब ये बैक्टीरिया और फंजाई यहाँ पे इस मटेरियल के ऊपर क्या करेंगे, कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम को सीक्रेट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे ये बैक्टीरिया और फंजाई कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम्स को सीक्रेट करेंगे और यहाँ पे क्या होगा, catabolism का प्रोसेस होगा। देखो हम देखते हैं कि एक होता है catabolism और एक होता है एनाबॉलिज्म। तो catabolism के अंदर हम ब्रेकडाउन को देखते हैं, ठीक है। तो बैक्टीरियल और जो फंजाई है, फंगल एंजाइम्स हैं, उनके द्वारा यहाँ पे कुछ एंजाइम सीक्रेट होगा और उस एंजाइम की वजह से ये क्या हो गए, ये catabolism का प्रोसेस यहाँ पे होगा, ठीक है। I hope इतना क्लियर होगा गाइस। देखो यहाँ पे हमने देखा कि कोई भी प्लांट है उसकी एक लीफ गिर गई तो वो क्या हो गई, डेड हो गई, डेड ऑर्गेनिक मटेरियल बन गई वो। और अब उसका क्या हुआ, fragmentation हुआ, यानी वो स्मॉल पीसेस में क्या हो गई, स्मॉल पीसेस में ब्रेक डाउन हो गई। अब इस स्मॉल पीसेस के अंदर कुछ ऐसे न्यूट्रिएंट्स थे जो कि इनऑर्गेनिक थे और वाटर के अंदर सॉल्युबल थे, तो ये वाटर में सॉल्युबल होके वाटर के अंदर डिजॉल्व होके कहाँ चले गए, सॉइल की इनर लेयर के अंदर चले गए, जिस इस प्रोसेस को हमने leaching कहा। देन यहाँ पे कुछ बैक्टीरिया और फंजाई प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे जो रिमेनिंग सब्सटेंस बच गया या फिर रिमेनिंग डेट्राइटस बच गया, उसके ऊपर ये बैक्टीरिया और फंगस कुछ डाइजेस्टिव एंजाइम सीक्रेट करेंगे, ठीक है। और ये इस डेट्राइटस को सिंपलर इनऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर कन्वर्ट कर देंगे। तो ये प्रोसेस क्या था, catabolism का। तो तीन प्रोसेस हमने इसके अंदर कवर कर लिए हैं। जब हम नेक्स्ट प्रोसेस की बात करेंगे कि इसको क्या कर दिया, सिंपलर ऑर्गेनिक कंपाउंड में, सिंपलर इनऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर इसको कन्वर्ट कर दिया। अब इससे क्या होगा, humification का प्रोसेस होगा। Humification का मतलब होता है कि ह्यूमस का फॉर्मेशन, ठीक है, ह्यूमस का फॉर्मेशन होगा। इसको नेक्स्ट स्टेप में ही देखते हैं।
देन देखो गाइज नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है humification का। नेक्स्ट प्रोसेस क्या है, humification. Humification में क्या होगा, इसके अंदर एक फॉर्मेशन होगा डार्क कलर्ड लेयर का जो कि अमॉर्फस सब्सटेंसेज की होती है और सॉइल के सॉइल के अंदर उसको क्या बोलते हैं, ह्यूमस बोलते हैं। सॉइल के ऊपर जो है, देखो सॉइल के ऊपर एक फोम, एक लेयर बनती है। सॉइल के ऊपर सॉइल के ऊपर जो है एक लेयर बनती है जो कि डार्क कलर लेयर्ड होती है गाइस, और ये एक अमॉर्फस सब्सटेंसेस की लेयर होती है और इसको हम क्या बोलते हैं, ह्यूमस बोलते हैं। ह्यूमस नाम तो सबने सुना ही होगा। ये ह्यूमस लेयर जो होती है ये प्लांट की ग्रोथ के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वेल इसके अंदर क्या होता है, न्यूट्रिएंट रिच लेयर होती है ये, ठीक है, न्यूट्रिएंट्स बहुत ज़्यादा ही अमाउंट में यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं और ये सॉइल को हाई फर्टिलिटी प्रोवाइड करती है। दैट्स वाई ये प्लांट की ग्रोथ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो ये जो लेयर है ये हाईली रेजिस्टेंट होती है to action of microbe. Microbe इसको इजीली डिकम्पोज नहीं कर पाते, ठीक है, दैट्स वाई ये बहुत ज़्यादा टाइम तक यहाँ पे बनी रहती है। फाइनली जाके डिकम्पोज होती है, लेकिन फिर भी ये बहुत ज़्यादा रेजिस्टेंस होती, रेजिस्टेंट होती है माइक्रोब्स के एक्शन के लिए। तो humification के अंदर क्या हो गया, ह्यूमस लेयर का फॉर्मेशन होगा जो कि एक डार्क कलर्ड लेयर है और एमॉर्फस सब्सटेंसेज की बनी होती है सॉइल के ऊपर, ठीक है, जिसको डिकम्पोज करना ईजी नहीं होता है माइक्रोब्स के लिए। और इस लेयर, ये जो लेयर है ये वेरी रिच इन न्यूट्रिएंट्स होती है और जो कि सॉइल को हाई फर्टो हाई फर्टिलिटी प्रोवाइड कराती है। सो ये जो प्रोसेस है, ये स्टेप है, ये क्लियर रहा होगा आपको। नेक्स्ट देखते हैं, लास्ट स्टेप है mineralisation का। <clears throat> Mineralisation का यह लास्ट स्टेप है इस प्रोसेस का, Decomposition की प्रोसेस का। और यहाँ पे क्या होगा, इस प्रोसेस के अंदर डिग्रेडेशन होगा किसका, ह्यूमस का, और इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स जो है और साथ ही साथ कुछ मिनरल्स, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स और साथ ही साथ कुछ मिनरल्स जो है यहाँ पे रिलीज हो जाएंगे, ठीक है। अब लास्ट में जाके मैंने बोला कि Decomposition तो होगा, इजी नहीं है वो बात अलग है, लेकिन फिर भी लास्ट में जाके Decomposition होता है ह्यूमस लेयर का। और ये क्या रिलीज करती है, जो इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स है, इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स है उसको क्या करेगी, रिलीज कर देगी, या फिर minerals, minerals like calcium, magnesium, potassium वगैरह हो गया। और inorganic nutrients like carbon, carbon हो गया या फिर ओ टू हो गया ये, या फिर एन टू हो गया, ये सारे के सारे इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स के अंदर आ जाएंगे। और मिनरल्स में कैल्शियम, मैग्नीशियम, पोटेशियम ये सारे आ जाएंगे। तो ये ह्यूमस लेयर लास्ट में जाके डिकम्पोज होती है और इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स को क्या कर देगी, सॉइल के अंदर रिलीज कर देगी। तो गाइज ये पांच स्टेप थे Decomposition के, आई होप अभी तक क्लियर हो गए होंगे।
सो ये एक डायग्राम है, यहाँ पे एक ट्री है, ये ग्रो कर रहा है सॉइल के अंदर, लेकिन एक लीफ यहाँ पे फॉल हो गई ग्राउंड के ऊपर। इस अगर ये ग्रीन लीफ है जो अब तक, तो इसको इंसेक्ट भी खा सकते हैं और कुछ अदर एनिमल भी खा सकते हैं। तो ये न्यूट्रिएंट्स और एनर्जी एंटर कर देगी फूड वेब के अंदर। लेकिन जब ये डेड हो जाती है उसके बाद में क्या होगा, leaching प्रोसेस के द्वारा, यहाँ पे leaching प्रोसेस होगा और leaching प्रोसेस के द्वारा क्या हो जाएगा, सॉइल के अंदर क्या कुछ केमिकल एक्शन के द्वारा कुछ न्यूट्रिएंट्स जो है वो सॉइल के अंदर चले जाएंगे जो कि वाटर सॉल्युबल होंगे, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे कुछ catabolism का प्रोसेस होगा, लाइक कुछ बैक्टीरिया और कुछ फंजाई जो है इसके ऊपर कुछ एंजाइम है वो सीक्रेट करेंगे और उसको फर्दर उसको कन्वर्ट कर देंगे ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के अंदर, सिंपलर ऑर्गेनिक कंपाउंड्स के अंदर। देन फर्दर Decomposition का प्रोसेस होगा, ठीक है। और वहाँ पे क्या होगा, catabolism के बाद में ह्यूमस लेयर का फॉर्मेशन हो जाएगा और यहाँ पे जो ऑर्गेनिक रिच शेल बनेगा उसके अंदर न्यूट्रिएंट्स होंगे और वो न्यूट्रिएंट्स और मिनरल्स जो है वापस से सॉइल के अंदर जाके प्लांट की ग्रोथ के लिए काम में आ जाएंगे, ठीक है। सो फर्स्टली हम फॉर एग्जांपल देखें कि एक लीफ था, प्लांट से एक लीफ गिर गया, ठीक है। अब ये लीफ है, इसको क्या हो गया, डिफरेंट पीसेस के अंदर, छोटे छोटे स्मॉल पीसेस के अंदर ब्रेक डाउन हो गया। ये प्रोसेस था fragmentation का। अब इसके अंदर जो भी वाटर सॉल्युबल न्यूट्रिएंट्स हैं वो क्या क्या चले जाएंगे, यहाँ पे जो न्यूट्रिएंट्स थे वो सॉइल की इनर लेयर के अंदर चले जाएंगे। न्यूट्रिएंट्स जो कि वाटर सॉल्युबल थे वो सॉइल की इनर लेयर में चले जाएंगे और इस प्रोसेस को क्या बोल रहे हैं, leaching बोल रहे हैं। देन यहाँ पे जो डेट्राइटस बचा, जो डेट्राइटस बचा यानी कि रिमेनिंग डेट्राइटस, उसके ऊपर जो बैक्टीरिया और फंजाई है उसके ऊपर उसके ऊपर बैक्टीरिया और फंजाई है वो एंजाइम सीक्रेट करेंगे और उसको सिंपलर ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर क्या कर देंगे, ब्रेक डाउन कर देंगे। यहाँ पे जो कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक कंपाउंड था उसको सिंपलर ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर ब्रेक डाउन कर देंगे और ये प्रोसेस क्या था, catabolism का प्रोसेस था। देन यहाँ पे क्या होगा, ह्यूमस का फॉर्मेशन होगा, जो यहाँ पे होगा ह्यूमस का फॉर्मेशन, जो कि सॉइल के अंदर, सॉइल के ऊपर एक लेयर होती है, एक डार्क कलर्ड अमॉर्फस सब्सटेंसेस की बनी एक लेयर होती है जिसका डिकम्पोज करना काफ़ी मुश्किल होता है डिकम्पोजर्स के द्वारा, और ये लेयर बहुत ज़्यादा न्यूट्रिएंट रिच होती है, ठीक है। तो ह्यूमस लेयर का फॉर्मेशन ही क्या होगा, humification होगा। ये प्रोसेस कहलाएगा humification, ह्यूमस का बनना। देन जब ह्यूमस का Decomposition होगा तो सॉइल के अंदर मिनरल्स और न्यूट्रिएंट्स इनको रिलीज कर देगा सॉइल के अंदर। तो इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, mineralisation बोलेंगे। आई होप ये सब क्लियर होगा। गाइस कुछ फैक्टर्स हैं जो कि Decomposition की प्रोसेस को क्या करते हैं, अफेक्ट करते हैं। कौन कौन से ऐसे फैक्टर हो सकते हैं जो कि इसकी प्रोसेस को अफेक्ट करेंगे। तो फर्स्ट हम देखते हैं कि लिटर की क्वालिटी क्या है। लिटर क्वालिटी का मतलब क्या हुआ कि जो भी डेट्राइटस है, डेट्राइटस है उसका क्वालिटी क्या है। यहाँ पे लिटर का मतलब डेट्राइटस से ही है। देखो रेट ऑफ Decomposition डिपेंड करता है किसकी प्रॉपर्टी पे, लिटर की स्ट्रक्चरल और केमिकल प्रॉपर्टीज पे डिपेंड करता है। फॉर एग्जांपल अगर हम ब्रायोफाइट्स की बात करें, अगर इसका Decomposition का जो रेट है वो स्लो हो जाएगा अगर इसके अंदर किसका प्रेजेंस होगा, लिग्निन का प्रेजेंस होगा। लिग्निन एक <clears throat> कॉम्प्लेक्स केमिकल होता है। अगर ब्रायोफाइट्स के अंदर लिग्निन का कॉम्प्लेक्स केमिकल है तो इसका Decomposition स्लो हो जाएगा। तो इस तरह से जहाँ पे लिग्निन और काइटिन होगा वहाँ पे Decomposition का प्रोसेस स्लो होगा, और जहाँ पे इसका एब्सेंस होगा वहाँ पे Decomposition का प्रोसेस जो है वो, अ, हाई हो जाएगा, इसका जो रेट है वो हाई हो जाएगा। देन सेकंड जो फैक्टर है वो है टेम्परेचर। नॉर्मली हम 25 डिग्री सेल्सियस पे लेके चलते हैं, जो Decomposition का प्रोसेस है वो सही से चलता है। टेम्परेचर जो है वो रेगुलेट करता है ग्रोथ और एक्टिविटी को, किसकी, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की, ठीक है। The temperature is different at different elevation. Different elevation के ऊपर टेम्परेचर भी डिफरेंट होता है। The species diversity and the microorganisms count is affected by environmental changes. जो स्पीसीज डाइवर्सिटी है और माइक्रो ऑर्गेनिज्म कितने हैं कितने नहीं हैं, ये अफेक्ट करता है environmental चेंजेज के ऊपर, ठीक है। तो टेम्परेचर भी डिफरेंट होता है डिफरेंट एलिवेशन पे। अगर एक ऑप्टिमम टेम्परेचर होगा तो ऑप्टिमम टेम्परेचर जैसे मैंने बताया 25 डिग्री सेल्सियस, यहाँ पे Decomposition का प्रोसेस जो है वो सबसे ज़्यादा होगा, और अगर कम या ज़्यादा टेम्परेचर होता है तो वो Decomposition की प्रोसेस को अफेक्ट करता है। नेक्स्ट है एरेशन। एरेशन यानी कि ऑक्सीजन की जो प्रेजेंस है वो oxy-, uh, the oxygen present in the pores of the soil help in the growth of microorganisms. जो सॉइल के पोर्स के अंदर, अ, ऑक्सीजन प्रेजेंट है वो किसकी ग्रोथ को हमें हेल्प करती है, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की हेल्प में ग्रोथ करती है। In the water logged soils the aerobic microorganisms are absent. Here only anaerobic microorganisms can grow and initiate decomposition. जो वाटर लॉग्ड सॉइल होती है वहाँ पे एरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिज्म क्या होते हैं, एब्सेंट होते हैं, और यहाँ पे केवल एनएरोबिक माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो कर पाते हैं और इनिशिएट कर पाते हैं Decomposition को। लेकिन अगर हम मैक्सिमम देखें तो मैक्सिमम हमें देखने को मिलेगा जहाँ पे ऑक्सीजन का लेवल कम होगा, ऑक्सीजन का लेवल कम होगा तो Decomposition का प्रोसेस भी यहाँ पे हमें कम देखने को मिलेगा, यानी कि इसका रेट स्लो हो जाएगा। और जहाँ पे ऑक्सीजन का लेवल हाई होगा वहाँ पे Decomposition का प्रोसेस भी हाई हो जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए कि सॉइल का पीएच जो है वो भी अफेक्ट करता है Decomposition की प्रोसेस को। सॉइल का एक न्यूट्रल पीएच होना चाहिए। The presence of cations and anions governs the pH of the soil which is turn affect microbial growth. एक न्यूट्रल सॉइल का पीएच होना चाहिए, ठीक है ना, तो ये बहुत ज़्यादा अम्लीय होना चाहिए यानी एसिडिक होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा बेसिक होना चाहिए लाइक क्षारीय होना चाहिए। तो एक न्यूट्रल पीएच, सॉइल की पीएच पे Decomposition का प्रोसेस है वो एक ऑप्टिमम रेंज रहता है किसके लिए, Decomposition की प्रोसेस के लिए। नेक्स्ट है inorganic chemicals. After decomposition the elements like potassium, sodium, calcium, magnesium are released into the soil. Some of these are used by the microorganisms for their growth, thus it affects the rate of decomposition. देखो हम देख रहे हैं कि डेट्राइटिवोर्स यानी जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हैं किसके लिए, Decomposition की प्रोसेस के लिए, ठीक है। अब माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की अगर ग्रोथ होगी तो Decomposition का प्रोसेस भी अफेक्ट होगा, यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स का ग्रोथ जितना होगा Decomposition का प्रोसेस उतना सही से चलेगा। अगर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ही नहीं होंगे तो क्या होगा, Decomposition का प्रोसेस ही नहीं होगा, क्योंकि उसको डेट्राइटिवोर्स से तो डेट्राइटस को क्या कर रहे हैं, ब्रेक डाउन कर रहे हैं, ठीक है। तो इनऑर्गेनिक केमिकल्स जो कि क्या होते हैं, पोटेशियम, सोडियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम, ये सारे इनऑर्गेनिक केमिकल्स हैं जो कि माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की ग्रोथ के लिए जरूरी हैं। दैट्स वाई ये क्या होता है कि इनऑर्गेनिक केमिकल्स भी अफेक्ट करते हैं Decomposition की प्रोसेस को। आई होप ये पॉइंट क्लियर होगा गाइज। मॉइस्चर, मॉइस्चर का होना भी जरूरी है एक सही अमाउंट के अंदर। The water present in the soil is responsible for various physiological processes of micro organisms present in the soil. The growth of micro organism is thus governs by the presence of moisture in the soil. देखो मॉइस्चर होता है होगा अगर सॉइल के अंदर तो ही माइक्रो ऑर्गेनिजम्स क्या करेंगे, ग्रोथ कर पाएंगे। दैट्स वाई, दैट्स वाई ये किसको अफेक्ट करेंगे, Decomposition की प्रोसेस को अफेक्ट करेगा। क्या मॉइस्चर जो है सॉइल का वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की प्रोसेस ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट होता है और दैट्स वाई ये Decomposition की प्रोसेस को अफेक्ट करेगा। तो ये मेजर जो है पॉइंट्स थे, ये मेजर फैक्टर थे, सिक्स फैक्टर हमने देखे कि लिटर क्वालिटी यानी कि डेट्राइटस के अंदर जो लाइगिन, लिग्निन है और काइटिन है, यानी कि इसका स्ट्रक्चरल और केमिकल प्रॉपर्टीज की जो क्वालिटी है वो डिपेंड, वो अफेक्ट करती है Decomposition के प्रोसेस को। सेकंड हमने देखा टेम्परेचर, टेम्परेचर भी रेगुलेट करता है ग्रोथ को और एक्टिविटी को माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की, और एक ऑप्टिमम जो टेम्परेचर है वो होना यहाँ पे ज़रूरी होता है Decomposition की प्रोसेस के लिए। थर्ड हमने देखा एरेशन यानी ऑक्सीजन की प्रेजेंस है वो भी अफेक्ट करती है Decomposition की प्रोसेस को। देन हमने फोर्थ पॉइंट देखा सॉइल का पीएच भी अफेक्ट करता है, इनऑर्गेनिक केमिकल्स भी अफेक्ट करते हैं Decomposition की प्रोसेस को, एंड मॉइस्चर भी अफेक्ट करता है Decomposition की प्रोसेस को। तो ये मेजर फैक्टर्स थे सिक्स।
जो कि Decomposition के प्रोसेस को अफेक्ट करते हैं। तो हमने इस वीडियो में गाइज क्या देखा, हमने इस वीडियो में देखा कि Decomposition क्या है, ब्रेकडाउन है कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक सब्सटेंसेस का ब्रेकडाउन है सिंपलर सब्सटेंसेस के अंदर by action of micro organisms. Then ये इस प्रोसेस को हम, को हमने पांच स्टेप में देखा कि ये जो प्रोसेस है पूरा पांच स्टेप के अंदर होता है, fragmentation, leaching, catabolism, humification और mineralisation. ये पांच स्टेप हमने वन बाय वन करके देखे। देन हमने देखा कि कौन कौन से फैक्टर है वो अफेक्ट करते हैं। इसके अंदर हमने सिक्स फैक्टर जो देखे, litter quality, temperature, aeration, soil pH, inorganic chemicals and moisture. ठीक है, तो इसी के साथ में Decomposition का जो टॉपिक है वो अपना कंप्लीट होता है। यूनिट सेकंड के अंदर नेक्स्ट जो टॉपिक है वो है niche, ecotone and overlapping of niche, overlapping of niche. Next topic ये है अपना यूनिट सेकंड के अंदर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइज, तब तक के लिए बाय, टेक केयर। अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। Thank you so much guys.